Hello friends, welcome welcome back to my channel Swati's World and lifestyle. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ग्रे साड़ी और सूट में मेकअप करने का आसान तरीका। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा डे है सिक्स। जैसा कि मेरी सीरीज़ चल रही है कलर्स ऑफ navratri की, तो आज का मेरा डे है सिक्स और आज का मेरा कलर है साड़ी का, सूट का ग्रे। तो फ्रेंड्स, आप ग्रे कलर की सूट या साड़ी के साथ ये मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हैं। स्पेशली आज मैंने जो स्मोकी आई मेकअप लुक है, glittery eye makeup look, वो क्रिएट किया है। आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी कि आप सिर्फ कंसीलर की हेल्प से ये मेकअप लुक किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सारी बातें वीडियो में बताऊंगी डिटेल में, Step by Step. अगर आप beginners हैं तो फ्रेंड्स आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली हैं। और मेरी जो, अ, सीरीज़ चल रही है कलर्स ऑफ navratri की, तो उसमें first, second, third, fourth, fifth day की जो वीडियोज़ हैं, बीबी क्रीम के साथ मेकअप कैसे करें, रेड साड़ी के साथ किस तरह का मेकअप लुक क्रिएट करें, ब्लू स्मज स्मोकी आई किस तरह से क्रिएट करें, तो फ्रेंड्स मैंने सारी जो वीडियोज़ हैं अपलोड कर चुकी हूँ, वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, सारी वीडियो में बहुत, अ, Step by Step makeup का करने का तरीका बताया है कि आप किस तरह से मेकअप कर सकते हैं बहुत ही ईजी स्टेप्स के साथ में। तो फ्रेंड्स, इसी तरह का ये मेकअप लुक भी लेकर आई हूँ। सिर्फ आप एक पेंसिल की हेल्प से, या तो आपके पास काजल हो या फिर आपके पास काजल पेंसिल हो या कोई भी ब्लैक पेंसिल हो, उसके साथ ये मेकअप लुक मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि ये मेकअप लुक कितना ईजी है और किस तरह से आप भी इस मेकअप लुक को अचीव कर सकते हैं। तो friends, without any further ado start करते हैं आज का वीडियो, ग्रे साड़ी में मेकअप करने का तरीका।
तो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कंसीलर से हम किस तरह से ये वाला मेकअप अचीव कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एलोवेरा जेल लिया है, उसको मैंने अंडर आई एरिया पे पहले, अ, मसाज की है, उसके बाद मैं फुल फेस पर इसको अप्लाई कर लूँगी। ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा, हाइड्रेट भी रखेगा, प्लस हमारा प्राइमर का जो काम है वो भी करेगा। तो उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ कंसीलर। तो मैंने यहाँ पर ये कंसीलर लिया है। तो फ्रेंड्स, इससे हम करेंगे अपना कलर करेक्टिंग। अगर आपके कहीं पर भी स्किन पर पिगमेंटेशन है, ब्लेमिश स्किन है या डार्क सर्कल हैं, तो वहाँ पर इसको अप्लाई कर लीजिए। अगर आपकी स्किन टोन से एक शेड लाइट भी, अ, सॉरी डार्क भी होता है तो वो चलेगा। और इसको हम पहले अपने पिगमेंटेड एरिया जो है वहाँ पर अप्लाई कर लेंगे। उसके बाद इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना है, बस इतना ब्लेंड करना है जिससे कि, अ, ये जो कंसीलर हमने लगाया है इससे हमारी जो पिगमेंटेशन है, डार्क एरिया है, वो हाइड हो जाए। ये आप देख सकते हैं। अब हम लेंगे अपना दूसरा कंसीलर। तो मैंने यहाँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है। बहुत ही हाई कवरेज कंसीलर है ये। जब भी यूज़ करें इस तरह से इसको मिक्स कर लें। उसके बाद हम इसको अपनी आईलिड पर अप्लाई करेंगे। आईलिड पर अप्लाई करने के बाद में इसको हम अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से ये ब्लेंड हुआ है और इसने हमें फुल कवरेज दे दिया है। उसके बाद हम इसको सेट कर लेंगे जिससे क्रीज ना बने। मैंने यहाँ लैक्मे का रोज़ पाउडर लिया है, उससे मैं अपने आई लिड पर इसको अप्लाई कर रही हूँ जिससे कि क्रीज़ हमारी ना बने। उसके बाद मैंने ये सिंपल काजल पेंसिल ली है, आप काजल भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको लाइनर की तरह पहले लगाना है, आउटर वी से होते हुए आपको अपनी जो क्रीज लाइन है वहाँ पर इसको ड्रॉ कर देना है इस तरह से और अंदर की तरफ इसको फिल कर देना है। तो फ्रेंड्स पूरी लिड को कवर नहीं करना है, आपको जो इनर कॉर्नर का एरिया है थोड़ा सा उसको छोड़ देना है। तो पीछे का जो आउटर वी है वहाँ से बनाते हुए आप आधी लिड से ज़्यादा तक बना लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ ये ग्रे शेड लिया है और इसको मैं अपने काजल जहाँ पर हमने लगाया था वहाँ पर इसको अप्लाई कर रही हूँ, प्लेस कर रही हूँ बेसिकली मैं इसको। तो अभी हम इसको प्लेस कर लेंगे जिससे हमें थोड़ा सा जो स्लेटी सा रंग है वो मिल जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये रस्ट काइंड ऑफ शेड लिया है, इससे हम इसको ब्लेंड करेंगे जिससे कि जो हार्श लाइन है वो बिल्कुल भी विजिबल ना रहे। तो इसको अच्छी तरीके से हम ब्लेंड कर देंगे। मैंने उसी ब्रश पर ही लिया था जिससे जो थोड़ा सा ब्राउनिश शेड है वो हमें मिल जाए। उसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड करेंगे। ब्लेंड हमें तब तक करना है जब तक कि जो लाइन है वो दिखनी बंद ना हो जाए। उसके बाद मैंने ये ग्रे शेड लिया है शिमर वाला। अगर आप चाहें तो ग्लिटर शेड भी ले सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर ये शिमर वाला लिया है। इसको मैं फिंगर की हेल्प से ही अपनी क्रीज लाइन से होते हुए हाफ लिड पर अप्लाई कर रही हूँ। और पीछे का जो आउटर वी है वहाँ पर मैं थोड़ा सा और ब्लैक आई शेडो मैंने लिया है और मैं आउटर वी पर इसको ब्लेंड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये भी ना दिखे कि हमने कहाँ तक ये जो शिमर वाला शेड है ये लगाया है। तो दोनों को हम इस तरह से मिक्स कर देंगे, जो बिल्कुल एक नेचुरल सा ये थ्री डी मेकअप आपका जो है ये बनकर तैयार हो जाता है। तो ये आप देख सकते हैं आउटर पे वी हो जाएगा। अब हम दूसरी आँख का भी कर लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स बहुत ही ईजी वे में मैंने आपको बताया है। उसके बाद आईलाइनर है, इसको अप्लाई कर लेंगे पतला पतला सा, क्योंकि हमने आज थोड़ा सा हैवी आई मेकअप किया है तो मैं लाइनर हल्का ही रखूँगी। और उसके बाद मैं उसी काजल पेंसिल से अपनी लोअर लैश लाइन पर भी अप्लाई करूँगी। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिए, जब भी आप हाई कवरेज मेकअप करें, मींस कि आप आँखों का बहुत ही हैवी मेकअप करती हैं, तो लाइनर या तो आप स्किप कर दें या फिर बहुत ही पतला सा लाइनर है वो लगाएँ। मोटा या ड्रामेटिक आईलाइनर लगाने की बिल्कुल भी आपको नीड नहीं रहेगी। उसके बाद मैं फ्रेंड्स आँखों पर काजल भी लगा लूँगी इस तरह से, और उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी। थोड़ा सा फॉल आउट होता है शिमर या ग्लिटर आई शेडो हम लगाते हैं तो इसको हम एरिया को क्लीन कर लेंगे इस तरह से। किसी भी कॉटन हैंकी से, टॉवल हैंकी से आप साफ़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर अपना जो स्विस ब्यूटी का कंसीलर था वो अप्लाई करेंगे दोबारा से। तो फ्रेंड्स ये स्टेप इसलिए करना ज़रूरी होता है कि जब हम थोड़ा सा हैवी आई मेकअप करते हैं तो हमारा जो फेस होता है वो डाउन ना लगे। तो हमें आँखों के साथ साथ अपनी जो फेस मेकअप है उसको भी एक लेवल हाई लेकर जाना होता है। तो इसको हम अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे जिससे हमारा जो आँखों का मेकअप है वो बिल्कुल क्लियर दिखाई दे।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा जो मेकअप है बिल्कुल क्लियर लग रहा है और जितना ब्यूटी ब्लेंडर पर प्रोडक्ट है मेरा कंसीलर उसी से मैं अपने गर्दन को और अपने कानों को कवर कर लूँगी। तो फ्रेंड्स सेट भी कर लेंगे उसको अच्छी तरीके से। तो आप ये देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर जो फॉल्स आई लैशेज़ है इसको भी अप्लाई कर लूँगी क्योंकि इस तरह का मेकअप करने के बाद ये लैशेज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं। अब मैंने एंगुलर ब्रश लिया है और उससे मैं अपनी आईब्रोज़ को फिलअप कर लूँगी। जैसे कि आप देख सकते हैं दोनों आईब्रोज़ को मैंने फिलअप कर लिया है। उसी ब्लैक आई शेडो से ही मैंने इसको फिल कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स अब आती है हमारी ब्लशर की बारी। तो मैं यहाँ पे आज कोई भी कॉन्टोर और हाइलाइटर वगैरह नहीं लगा रही हूँ क्योंकि हमारा
आँखों का मेकअप इतना डेंस हो चुका है तो हमें इस चीज़ की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लिपस्टिक के लिए फ्रेंड्स हम ना तो कॉफ़ी शेड लगाएंगे ना कोई डार्क शेड लगाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ब्लशर भी पिंक लगाया है और लिपस्टिक के लिए भी मैं पिंक शेड या बिल्कुल जो न्यूड शेड होता है पिंक में भी मैंने वो लिया है, जो हमारा आई मेकअप और लिपस्टिक जो है एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगी। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं बिल्कुल भी ऑड नहीं लगेगा और ब्लशर के साथ ये पिंक न्यूड जो लिपस्टिक है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगेगी।
बालों के लिए फ्रेंड्स मैंने सेंटर पार्टीशन किया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर ईयर टू ईयर का पार्टीशन कर लिया है। आगे से मैंने थोड़े से बाल ले लिए हैं और पीछे के बालों की मैंने एक सबसे पहले हाई पोनी बनाई है। पोनी बनाने के बाद में फ्रेंड्स हम यहाँ पर जो डोनट बन है वो लगा लेंगे और डोनट बन लगाने के बाद में हम जो पीछे के बाल हैं उसको हम डोनट बन के ऊपर फैला लेंगे और उसके बाद एक रबड़ बैंड से सिक्योर कर देंगे। और जितने भी हमारे बाल रह जाते हैं उसका हम डोनट बन के चारों तरफ लगाकर इसको यू पिन से सिक्योर कर देंगे। आगे के बालों में हम ट्विस्टेड ब्रेड जो है वो बनाएंगे और पीछे ले जाकर हम जूड़े के ऊपर से इसको निकालते हुए इसके पीछे रैप कर देंगे और इसे एक पिन से सिक्योर कर देंगे। इसी तरीके से दूसरी तरफ के जो बाल हैं उनको भी लेंगे हम ट्विस्टेड ब्रेड करते हुए और उनको पीछे ले जाकर जूड़े के ऊपर से हम इसको पीछे ले जाकर सेट कर देंगे इस तरह से। और थोड़ा सा हम आगे से बालों की फ्लिक निकाल लेंगे और ज्वेलरी के साथ अपने लुक को कंप्लीट करेंगे।